Hello everyone. Today I am going to discuss quartile deviation. Quartile deviation को कैलकुलेट करने का टेक्निक हम आपको अभी बताएँगे। It is denoted by Q, capital Q से इसको डिनोट करते हैं। तो Quartile Deviation को कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला होता है, this is Q three minus Q one upon two. Q क्या हो गया? Quartile Deviation. Q three हो गया है थर्ड क्वार्टाइल और seventy fifth percentile. Q one is first quartile और ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल। फॉर्मूला इसका देखिए, क्यू वन को कैलकुलेट करते हैं L plus I whole bracket N upon four minus cumulative frequency one upon F Q bracket close. Same formula होता है क्यू थ्री का, बस क्यू थ्री को जब कैलकुलेट करते हैं तो एल प्लस आई, ये जो ब्रैकेट बनेगा इसमें देखिए क्योंकि क्यू थ्री है तो बस इतना ध्यान रखना है कि यहाँ पे थ्री एन अपॉन फोर हो जाएगा, बस इतना ध्यान रखना है। थर्ड क्वार्टाइल की बात करेंगे, ये फर्स्ट क्वार्टाइल है, ये वाला पहला क्यू वन, और क्यू थ्री जो है वो आपका थर्ड क्वार्टाइल है। Three N upon four minus cumulative frequency one upon F Q. So अब एन फोर क्या है? एन अपॉन फोर, ये जो आपने फॉर्मूले में देखा एन अपॉन फोर क्या है? फोर्थ पार्ट ऑफ एन, मतलब जो आपका टोटल एन होगा you have to divide total N by four. L, L small L हो गया exact lower limit where when N four falls, ये वेयर होगा, sorry where, where N four falls, तो एग्जैक्ट लोअर लिमिट, अभी हम एग्जाम्पल देंगे तो this will be clear to you all. Small I is size of class interval as you all already know. Cumulative frequency जो है that is cumulative frequency of class interval where N four falls. जहाँ तक वो जाएगा, जहाँ तक आपका फ्रीक्वेंसी का टोटल जाता है, क्यूमुलेटिव मतलब संयुक्त या संचय या मिलाई हुई जिसको जोड़ देंगे, तो ये जहाँ पर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का जाएगा उसको, उसको हम लिखेंगे। और एफ क्यू है frequency of class interval when, when N four falls, ये भी वेयर होगा, वेयर एन फोर फॉल्स। तो ये इस तरीके से यहाँ पर क्लियर होगा आप लोगों को। Now this is the example. ये देखिए एग्जाम्पल, यहाँ पर स्कोर्स दिए गए हैं आपको, इस तरीके का दिया गया होगा। फ्रीक्वेंसी जैसे आपको दी गई होगा, ये जो फ्रीक्वेंसी थी मान लीजिए किसी हम एग्जाम का ले ले कि मार्क्स है या बच्चों का है उसके हिसाब से, तो एन इज फिफ्टी, अब सबसे पहले आप करेंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट करेंगे। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कैसे करते हैं? जैसे देखिए ये वन लिखा है, यहाँ पे वन का वन लिख देंगे। अब क्या करेंगे, थ्री प्लस वन फोर, ये देखो फोर है, four plus two six, six plus five eleven, eleven plus six seventeen, ऐसे डायगनल प्लस होता जाएगा यूँ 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 करके। और ये जो फिफ्टी है ये लास्ट यहाँ पर फिफ्टी आएगा, ये ध्यान रखिएगा। This number total N should come here on the top of cumulative frequency. Now coming on to first thing, Q one अब हम कैलकुलेट करते हैं L plus I N upon four. सबसे पहले आप देखिए एन अपॉन फोर आपको कैलकुलेट करना है, तो एन हमारा क्या था फिफ्टी। यहां देखिए एन जो है ये आपका फिफ्टी है, तो fifty divided by four is equal to, ये आपका जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब ये ध्यान देना है कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव जो है ये इससे जो वैल्यू है, जैसे आपने पिछले वाले में किया था, हम कैलकुलेट करते थे मीडियन में, यहां पर भी वही बात आएगी कि जो वैल्यू है आपकी वो ट्वेल्व पॉइंट फाइव से ज्यादा नहीं आनी चाहिए। तो यहां देखिए जो ये मैंने मार्क करा हुआ है वो इसीलिए मार्क करा है कि ट्वेल्व पॉइंट फोर जो है वो आपका यहाँ तक इलेवन आया है, ये जो इलेवन है यहाँ तक नीचे का टोटल इलेवन आ गया है, और इलेवन में ये सिक्स प्लस करेंगे तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ जाएगा इसी में। इसका मतलब ये जो है एन अपॉन फोर का ये जो वैल्यू है ये आपकी इस वाले फोर्टी टू फोर्टी फोर वाले क्लास इंटरवल इस रेंज में आएगा। I think this will be clear. N upon four इसीलिए यहाँ पर मेंशन करा है क्योंकि जब हम एन को कैलकु-, इसको कैलकुलेट करेंगे, ये वाला जो है एन अपॉन फोर वाला कि कौन सा क्लास इंटरवल लेंगे क्यू वन के लिए, तो यहाँ देखिए क्यू वन को कैलकुलेट करने में आप ये ध्यान देंगे कि एन का जो फॉर्मूला था एन अपॉन फोर आप लेंगे तो एन अपॉन फोर के लिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव आया है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव इसी क्लास इंटरवल में रेंज में आएगा। तो देखिए जब क्यू वन कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि ये पहला क्यू वन है और ऊपर वाला क्यू थ्री होगा, तो क्यू वन को आपने कैलकुलेट करा, इसका लोअर लेयर थर्ड फोर्टी था, फोर्टी का एग्जैक्ट लोअर लिमिट जो है एल जो है वो चला जाएगा फोर्टी से कम thirty nine point five. I think this will be clear, thirty nine point five plus I, I आपका क्लास इंटरवल है, पांच का रेंज लिया गया है तो पांच फाइव आ गया। एन अपॉन फोर अभी आपने कैलकुलेट करा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ गया, माइनस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। अभी मैंने आपको बताया था जो क्लास इंटरवल आप लेंगे वहां तक की नीचे की टोटल, इसको कहेंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ये देखिए ये यहां तक की, तो ये कहाँ यहां तक क्या आया है इलेवन, या यहां से देख लीजिए, यहां पर मैंने लिख दिया है जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये देखिए माइनस इलेवन आ गया, यहां तक की ये टोटल क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ये ले लेंगे ग्यारह।
और जिस क्लास इंटरवल में रेंज आएगी, जिस क्लास इंटरवल जिस रेंज में ये आएगा वैल्यू, वहाँ उस वाले उस फ्रीक्वेंसी को यहाँ पर नीचे लिख देंगे एफ क्यू में अपॉन सिक्स। तो ये देखिए क्लियर होगा, 39.5 प्लस 5 इंटू ये मल्टीप्लाई बाई 1.5 अपॉन सिक्स, ये कैलकुलेट कर लिया हमने और कैलकुलेट करके Q1 आपका आ गया है 40.75। सेम तरीके से आप Q3 calculate करेंगे। Q3 के लिए भी formula will be same, L plus I bracket में बस यहाँ पर 3 चला जाएगा। 3 क्यों चला जाएगा? क्योंकि 3n आप लेते हैं Q3 calculate करना। देखिए यहाँ जब Q1 calculate कर रहे थे तो n upon four ले लेंगे, बस यही एक ट्रिक है इसका। और जब आप Q3 calculate करेंगे तो 3n हो जाएगा, तो 3n upon four minus cumulative frequency ये आपका चला जाएगा। अब अगर आप इसको, अगर आप इसको ध्यान देंगे तो देखिए यहाँ पर अगर हम लिख देते हैं थ्री एन अपॉन फोर, अगर आप इसको यहाँ पर कैलकुलेट करें तो थ्री मल्टीप्लाई बाई एन है आपका fifty upon four, three fifteen upon four, this will be thirty seven जाएगा पॉइंट फाइव, ये आ जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। ये हो गया आपका रफ वर्क 37.5। तो ये जो वैल्यू है आपकी, ये देखिए 37.5, ये जो आपने कैलकुलेट करा है। अब यहाँ पर आप ध्यान देंगे ये वाला क्लास इंटरवल हम यहाँ पहुँच गए, 36 था, देखिए यहाँ तक का टोटल आपका 36 आया था। जैसे यहाँ 11 पे हम रुके थे क्योंकि हमको 12.5 चाहिए था। अब हमारा आंसर आ गया है 37.5, तो 37.5 यहाँ से ऊपर चलेंगे, यहाँ तक का टोटल 36 आ रहा है। 36 में 9 प्लस करेंगे, मतलब हर हाल में 37.5 ये जो है 70 टू 74 वाले क्लास इंटरवल में इसी रेंज में आएगा। तो अब क्योंकि ये 70 टू 74 का था तो हमने यहाँ पर लोअर लिमिट 670 से कम में 69.5 ले लिया है। आई आपको पता है 5 हो गया है, थ्री एन अपॉन फोर ये आपका 37.5 आ गया है, माइनस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी यहाँ तक की आई थी 36, ये देखिए 36 आई थी तो मैंने यहाँ पर देखिए 36 दे दिए। एफ क्यू जो है वो उस क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी 9 है, यहाँ देखिए 9 आपकी लिख दी है और इसी के साथ ये आप सॉल्व कर लेंगे और Q3 की जो वैल्यू है वो आ गई है 70.33। आप सिंपल Q के फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दीजिए तो Q3 minus Q one upon two, Q three is 70.33 और Q one is 40.75, ये देखिए 40.75 ये आपका आ गया है डिवाइडेड बाय 2। आंसर आपका 29.58 divided by 2, answer will be 14.79। तो Q जो है आपका QD, quartile deviation for this particular data, this data is 14.79। तो by this process you will calculate quartile deviation या QD। Thank you.